हेलो एवरीवन, अब जो क्वेश्चन है तीसरा वाला 4.4 का थर्ड, उसमें बोल रखा है कि क्या ऐसा कोई मैंगो ग्रूव, आम का बाग बनाना संभव है जिसकी लेंथ उसकी विड्थ की दुगनी हो। लेंथ जो है वो ट्वाइस ऑफ विड्थ है और उसका एरिया दे रखा है 800 मीटर स्क्वायर। क्या ऐसा संभव है कह रहा है, अगर है तो लंबाई चौड़ाई ज्ञात करो। तो सबसे पहले तो हमने मान लिया let the width is x, width को एक्स मानेंगे, विड्थ ऑफ ग्रूव, तो सो द लेंथ क्या हो जाएगी, उसकी दुगनी है कह रहा था लेंथ, तो टू एक्स हो गई। एरिया ऑफ ग्रूव, एरिया क्या होता है, लेंथ इंटू विड्थ, लेंथ होगी एक्स इंटू विड्थ होगी टू एक्स, उनको मल्टीप्लाई कर दिया, इतना आ गया। यहाँ से टू कॉमन लिया, x square minus four hundred equal to zero एक इक्वेशन आ गई हमारी। अब उसने बोला है इज इट पॉसिबल, इसका मतलब ये हमको पता लगाना है कि ये जो क्वाड्रेटिक इक्वेशन है इसके रूट्स एग्जिस्ट करते हैं या नहीं करते हैं। जब रियल रूट्स होंगे तब ये सिचुएशन एग्जिस्ट करेगी, अदरवाइज नहीं करेगी। तो इसको कंपेयर किया x square plus b x plus c equal to zero से ए बी और सी निकाला, b square minus four a c निकाला, discriminant b square minus four a c निकाला तो वो सिक्सटीन हंड्रेड आया, पॉजिटिव है। पॉजिटिव है तो इसका मतलब there will be two real and distinct roots, तो ये सिचुएशन पॉसिबल है, दिस सिचुएशन इज पॉसिबल। अब हमको इसको सॉल्व करना है। सॉल्व करने के लिए x square minus four hundred is equal to zero था, तो x square equal to four hundred, x equal to under root four hundred plus minus twenty आ गया। अब लेंथ या विड्थ कुछ भी निगेटिव हो नहीं सकती, तो माइनस ट्वेंटी लेंगे नहीं। विड्थ होगी एक्स जो थी वो विड्थ थी, विड्थ ऑफ ग्रूव हो गई ट्वेंटी मीटर और लेंथ ऑफ ग्रूव हो गई कितनी मीटर, फोर्टी मीटर, क्योंकि टू ट्वाइस ऑफ विड्थ था तो फोर्टी मीटर हो गई। इसके बाद इसमें नेक्स्ट है कि क्या आ, ये सिचुएशन भी पॉसिबल है, दो फ्रेंड्स हैं कोई, उनकी जो प्रेजेंट एजेज हैं वो निकालनी है हमको, और उनके एजेज का सम ट्वेंटी है और फोर इयर्स एगो, चार साल पहले उनकी एजेज का जो प्रोडक्ट होता, मल्टीप्लिकेशन था, वो फोर्टी एट था गहरा। तो हमने लेट द प्रेजेंट एजेज मान ली उनकी एक्स और वाई, सम उनका x plus y equal to twenty है, यहाँ से मैंने वाई निकाल लिया twenty minus x. Four years ago product क्या है फोर्टी एट, तो जो अभी एक्स साल का है वो एक्स माइनस फोर होगा चार साल पहले, जो वाई ईयर्स का है वाई माइनस फोर, इन दोनों को प्रोडक्ट किया इक्वल टू मल्टीप्लाई करके फोर्टी एट। अब वाई की वैल्यू को रख दिया, कैलकुलेट किया, कैलकुलेट करने के बाद यहाँ से आप आराम से ध्यान से देख सकते हैं इसको, नॉर्मल कैलकुलेशन है, माइनस वन कॉमन लिया, माइनस वन राइट साइड में भेजा तो हमारी एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन आ जाएगी x square minus twenty x minus one hundred twelve is equal to zero. फिर वही इज इट पॉसिबल क्या रखा है, तो आपको कंपेयर करके x square plus b x plus c से ए बी सी निकाल के डिस्क्रिमिनेंट निकालना होगा, b square minus four a c. अगर वो पॉजिटिव आता है तो रियल रूट्स होंगे, नहीं आता है तो नहीं होंगे। यहाँ पर निगेटिव आ रहा है, माइनस फोर्टी एट आ रहा है, तो रूट्स एग्जिस्ट नहीं करेंगे। It means this situation is not possible. आप इन दोनों को बनाइए, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए फिर मैं वीडियो बनाऊंगा।